Parchment का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Parchment का मतलब होता है चमड़े का कागज़ या चर्मपत्र, यानी कि चमड़े से लिखने के लिए जो एक कागज़ जैसा मटेरियल तैयार किया जाता है उसे Parchment कहते हैं। तो जैसे कि अगर आप ये कहें कि प्राचीन पुस्तक चर्मपत्र पर लिखी गई थी तो आप कह सकते हैं the ancient scroll was written on parchment. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने पुराने दस्तावेज को प्रकट करने के लिए चर्मपत्र को सावधानीपूर्वक खोला तो आप कह सकते हैं she carefully unrolled the parchment to reveal the old document. या अगर आप ये कहना चाहें कि कलाकार ने अपने नाजुक चित्रों के लिए चर्मपत्र को कैनवास के रूप में उपयोग किया तो आप कह सकते हैं the artist used parchment as a canvas for their delicate illustrations.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।